Hello friend, good evening and welcome in this channel study point, जिसमें फ्रेंड मैं आपके लिए हमेशा लाता रहता हूँ मेडिकल से रिलेटिव, पैरामेडिकल से रिलेटिव कोर्सेज से जो आपके सब्जेक्ट होते हैं, जो टॉपिक होते हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है, अगर और आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड, ठीक है, जिससे और बेल आइकन को दबाएँ जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये पूछा जाता है चाहे आप पैरामेडिकल से रिलेटिव हो या मेडिकल से रिलेटिव हो, ये क्वेश्चन इसके बारे में आपको एक ना एक क्वेश्चन तो मिल ही जाएगा, ठीक है फ्रेंड। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप आज के नए टॉपिक के साथ ब्लड फॉर्मेशन एंड कंपोजिशन, जो ब्लड का फॉर्मेशन है, कंपोजिशन है, कैसा होता है, ठीक है फ्रेंड। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम समरी के रूप में अपने ब्लड को देख लेते हैं कि ब्लड होता क्या है, ठीक है। Blood provide a mechanism for a rapid transport of nutrients, waste product, respiratory gases and cells, ठीक है। तो नॉर्मली इसमें कहा गया है कि जो ब्लड का वर्क होता है, मैकेनिज्म होता है, वो क्या होता है, ट्रांसपोर्ट करना होता है, ठीक है। इतना तो नॉर्मली आपको पता हो। तो जो ट्रांसपोर्ट होता है न्यूट्रिएंट्स, वेस्ट प्रोडक्ट का, रेस्पिरेटरी गैसेस का, जैसे, ठीक है, जैसे टिश्यू से जो गैसेस होते हैं हमारी, सी ओ टू को सी ओ टू को रिमूव करता है, ठीक है, लंग्स में ये ट्रांसफर करता है। ये किसके द्वारा होता है फ्रेंड? नॉर्मल सी बात है, ये होता है हमारे पंपिंग एक्शन ऑफ हार्ट, ठीक है। जो हमारे हार्ट का जो पंपिंग एक्शन होता है उस पर ये डिपेंड करता है, सारे वर्क उससे रिलेटिव होते हैं, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन देख लेते हैं इसका। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे मैंने आपको बताया, मैकेनिज्म है ये रेस्पिरेटरी गैसेस का या जो ट्रांसपोर्टेशन होता है पूरे ब्लड का पूरी बॉडी में, ये ब्लड के द्वारा होता है, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन इसका देख लेते हैं, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, ठीक है। System made up of blood vessel, blood and heart. Major function is transport nutrient, gas gases and hormones to the cell, the pick up waste from cell to transport them the areas of body where they are excreted, ठीक है। तो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम जो होता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि न्यूट्रिएंट्स, गैसेस एंड हार्मोन का ट्रांसफर करता है, ठीक है, सेल से, ठीक है, और पिकअप पिकअप करता है और ट्रांसफर कहाँ करता है, जहाँ इसका ये एक्सक्रीटेड होंगे, ठीक है, जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं एक्सक्रीटेड जहाँ होंगे ये उनको वहाँ पे छोड़ता है, ठीक है। और जैसे पिकअप करता है, पिकअप करने के बाद यानी जहाँ से वो जो आ, हमें वेस्ट प्रोडक्ट गेट करना है और उसके बाद उसको एक्सक्रीटेड एरिया में भेजना है, उसको जो वर्क में नहीं होता है, ठीक है, तो एक्सक्रीट करना है, ये होता है सारा कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में, ठीक है। उसके बाद है lymphatic system, network of vessels, जो एक वेसल्स का नेटवर्क है, the return the fluid spec From the blood vessel back to the blood stream, ठीक है, नॉर्मल सी बात है, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये फ्रेंड, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेना चाहें तो साथ साथ में ले सकते हैं, ठीक है। आ, तो सर्कुलेटरी सिस्टम में देख ले, together the cardiovascular system and lymphatic system make up a circulatory system. ये जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है ये दोनों के साथ, यानी बोथ जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम होता है और लिम्फेटिक सिस्टम होता है, ठीक है, इन दोनों के साथ मिलकर ही वर्क करता है सर्कुलेटरी, ठीक है, सर्कुलेट करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो जो सबसे पहले देख लेते हैं इसकी प्रॉपर्टीज़, ठीक है। प्रॉपर्टीज़ क्या होते हैं ब्लड की, जैसे कि इसका कलर जो होता है वो कलर होता है स्कारलेट रेड होता है। वॉल्यूम जो होता है नॉर्मली अगर आप बात करें अडल्ट में तो वॉल्यूम जो होता है इसका फाइव लीटर होता है। और इसका पीएच जो होता है फ्रेंड, इसका पहले तो ये स्लाइटली एल्कलाइन होता है और इसका पीएच जो होता है सेवन पॉइंट फोर होता है, ठीक है। स्पेसिफिक ग्रेविटी देख लेते हैं इसकी one point zero five to one point zero six one. Viscosity five time more viscous than water, जो विस्कोसिटी होती है इसकी फाइव टाइम मोर होती है वाटर से, ठीक है। इसके अलावा जो इसमें नहीं दे रखी, स्लाइड में दे, नहीं दे रखी, मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड। तो इसकी जो नॉर्मली फंक्शन जो होते हैं वो तो होते हैं सर्कुलेट करने का, ठीक है। इसके अलावा इसके जो फ़ंक्शन होते हैं जैसे कोगुलेशन में हेल्प करता है, अगर कहीं पे ब्लड वेसल डैमेज हो जाती है तो प्लेटलेट्स जो होती है हमारी वो इनके रूप में ये भी पाया जाता है, ठीक है फ्रेंड। तो कई जो इंपॉर्टेंट वर्क होते हैं वो ब्लड में होते हैं, ठीक है। आ, आगे बढ़ते हैं, अब आ जाते हैं अपने फंक्शन पे कि फंक्शन क्या होते हैं ब्लड के। ट्रांसपोर्टेशन, इसके बारे में पहले भी आपसे बात कर चुका हूँ, बट आपको रिवाइज कराने के लिए इसमें जितना आप ज़्यादा इस वीडियो को देखेंगे एंड इन स्लाइड्स को देखेंगे उतना आपको बार बार समझ में आता रहेगा, ठीक है। तो ट्रांसपोर्टेशन जो होता है, the blood transport dissolve gases, nutrient, hormones and metabolic wastage. जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, जो ट्रांसपोर्टेशन होता है इसका मेन इंपॉर्टेंट वर्क होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल इसका वर्क यही होता है, ठीक है। तो क्या होता है, ब्लड ट्रांसपोर्ट डिजोल्व गैसेस, जो गैसेस होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, मेटाबॉलिक जो वेस्ट होते हैं, जो जैसे मैंने एक्सक्रीटेड बताया, एक्सक्रीटेड वर्ड का मैंने यूज किया था, ये सारे वेस्टेज वेस्टेज के लिए यूज होता है, ठीक है। उसके बाद प्रोटेक्शन किसके लिए करता है, किसमें प्रोटेक्शन करता है, the blood resist fluid loss through the damage vessel. जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि ब्लड वेसल जैसे कहीं पे डैमेज हो जाती है, जैसे कहीं पे कट लग जाता है या कहीं से भी डैमेज हो जाता है, तो ये क्लॉटिंग फैक्टर के क्लॉटिंग फैक्टर के फैक्टर जो होते हैं उनको भी वहाँ पे पहुँचाने के लिए कारगर साबित होता है, ठीक है। Platelet in the blood clotting proteins minimise blood loss when a blood vessel is damage, ठीक है। जैसे ब्लड वेसल डैमेज हो जाती है तो ये वहाँ पे भी क्लॉटिंग एज ए क्लॉटिंग जो क्लॉटिंग जो फैक्टर होते हैं वो लोग होते हैं, बट जो उनको पहुँचाने का ट्रांसपोर्ट का जो काम करता है वो ब्लड ही करता है, ठीक है। एक तरफ से ये प्रोटेक्शन भी करता है बॉडी के लिए, ठीक है।
रेगुलेट क्या करता है ये? Blood regulate the pH and electrolyte composition of interstitial fluid, ठीक है। रेगुलेट करता है पीएच को, ठीक है। Blood regulate body temperature important work है। जो बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो ब्लड की वजह से ही रेगुलेट या नॉर्मल या जैसे डिपेंड करता है उस पर होता है, ठीक है। देख लेते हैं कंपोजिशन ऑफ ब्लड। नॉर्मल जैसे मैंने आपको बताया मेल्स में होता है five to six litre, female में होता है फाइव टू फोर लीटर, ठीक है। तो कंपोजिशन देख लेते हैं ब्लड के। ब्लड के जो कंपोजिशन होते हैं सबसे ज़्यादा जो होता है इसमें प्लाज्मा होता है, ठीक है, येलो कलर का होता है, ठीक है। उसके बाद 45% का जो होता है सेलुलर कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे red B C, W B C, R B C, जैसे मैंने आपको बताया ना, तो ये सारे जो होते हैं ये सेलुलर कंपोनेंट्स होते हैं। सबसे ज़्यादा मात्रा में जो आपको मैंने बताया कि वो होता है फ्रेंड प्लाज्मा होता है, ठीक है। तो प्लाज्मा के बारे में देख लेते हैं। इसका कलर जो होता है स्ट्रो कलर होता है, sticky fluid proteins of blood, ठीक है। स्टिकी फ्लूइड जो प्रोटीन होता है ये ब्लड में होता है। अप्रोक्सीमेटली इसमें जो होता है 90% वाटर होता है, ठीक है। कंटेंट्स देख लेते हैं इसके कंटेंट्स जो होते हैं वो है इसमें आयन, ठीक है, sodium plus ion and calcium minus ion. Nutrients क्या होते हैं? Sugar, amino acids, lipids, cholesterol, vitamin and trace element, ठीक है। थ्री मेन प्रोटीन्स जो होते हैं इसमें वो होते हैं albumin sixty percent, globulin thirty five, globulin thirty five percent and fibrinogen four percent. Dissolve gases क्या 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 हैं? Include oxygen and carbon dioxide, दोनों इसमें होते हैं, ठीक है। वेस्ट प्रोडक्ट क्या है? Other protein waste such as urea and bilirubin. आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, ठीक है। अगर आप अगर आप इस डायग्राम को उसके साथ देखते हैं, क्योंकि मैंने इसमें डायग्राम को भी ऐड कर रखा है जिससे आपको ढंग से समझ में आ जाए, ठीक है। तो डायग्राम को आप देखते हैं तो जैसे कि मैंने नॉर्मली आपको बताया कि ये ब्लड का सैंपल लिया गया है, ठीक है। उसके बाद इसमें कंजिस्ट होता है, प्लाज्मा कितना बताया था मैंने 45 टू, बट इसकी जो एवरेज बता रहेगा forty six sixty three percent बता रखा। प्लस में क्या है इसके साथ, इसमें फॉर्म एलिमेंट है। फॉर्म एलिमेंट जैसे मैंने आपको बताया था, ठीक है। फॉर्म एवरेज इसका thirty seven to fifty five, fifty four, sorry fifty four percent, ठीक है। उसके बाद फॉर्म एलिमेंट से क्या बनते हैं, फॉर्म एलिमेंट से बनते हैं। फॉर्म एलिमेंट में मैंने क्या आपको क्या जो आपको बताया था वो क्या थे, जैसे प्लेटलेट हो गई, वाइट ब्लड सेल्स हो गई, ठीक है, और रेड ब्लड सेल्स हो गई। तो platelet and white blood cells का जो वॉल्यूम होता है इसमें कितना होता है, ठीक है, तो 0.1% होता है, ठीक है। रेड ब्लड सेल्स का सबसे ज़्यादा होता है 99.9% क्योंकि रेड ब्लड सेल्स ही इसमें मेन होता है, ठीक है, क्योंकि कलर भी इसका इसी की वजह से <coughs> रेड होता है। तो रेड ब्लड सेल्स इसमें 99% होता है, ठीक है। तो रेड ब्लड सेल्स ये आप देख सकते हैं, इसके ये कलर्स वगैरह हैं। उसके बाद देख लेते हैं <clears throat> प्लेटलेट्स प्लेटलेट्स का कलर भी आप ऊपर देख सकते हैं और वाइट ब्लड सेल्स का कंपोजिशन किस तरह किस तरह किस तरह से ये डिवाइड होते हैं या किस तरह से इनका फॉर्मेशन हो सकता है, होता है, ये आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि जैसे कि इसमें दे रखा है फर्स्ट न्यूट्रोफिल दे, दे रखा है फिफ्टी टू सेवेंटी परसेंट, उसके बाद इजोनोफिल दे रखा है two to four percent, basophil one less than one percent और लिम्फोसाइट ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट, ठीक है। उसके बाद मोनोसाइट। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, अगर स्टेन में हम स्टेन करते हैं इसको, अगर ब्लड को स्टेन करते हैं तो क्या क्या कैसे कैसे हमें दिखाई देता है, ठीक है। तो प्लेटलेट आप देख सकते हैं और इरिथ्रोसाइट देख सकते हैं, मोनोसाइट देख सकते हैं, ठीक है, न्यूट्रोफिल और लिम्फोसाइट। <clears throat> ये डायग्राम के डायग्राम के बेस पे आप देखेंगे तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा। अब पर्टिकुलरली मैंने इसमें स्लाइड ऐड कर रखी है फॉर्म्ड एलिमेंट, ठीक है। अगर आप उस स्लाइड को देखते हैं और उसके बाद इस स्लाइड को देखते हैं तो फॉर्म एलिमेंट का अलग से आपको आ, समझ में आ जाएगा, ठीक है। स्लाइड वाइज स्लाइड अगर आप देखते हैं तो आपको ढंग से समझ आएगा। तो फॉर्म्ड एलिमेंट क्या है इसके, रेड ब्लड सेल इरिथ्रोसाइट, ठीक है, वाइट ब्लड सेल ल्यूकोसाइट, ठीक है। ग्रेन्युलोसाइट क्या होते हैं, ग्रेन्युलोसाइट में कंपोनेंट होते हैं न्यूट्रोफिल, इजोनोफिल, इजोनोफिल एंड बेसोफिल, ठीक है। एग्रेनुलोसाइट होते हैं लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट। प्लेटलेट्स क्या होते हैं, प्लेटलेट्स का नॉर्मल नाम क्या है, थ्रोम्बोसाइट्स। कंपोनेंट ऑफ ब्लड में रेड ब्लड सेल्स में देख रहे थे इरिथ्रोसाइट, रेड ब्लड सेल्स, ठीक है। फर्स्ट फर्स्ट ये जो कंपोनेंट है इसका वो है, इसमें जो होता है एक्स ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टिंग सेल, इसको मेन कहा जाता है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट ये करता है, इसलिए इसको रेड ब्लड सेल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसका साइज देख लेते हैं, 7.5 माइक्रोमीटर इन डायमीटर, ठीक है। डायमीटर नॉर्मली होता है इसका 7.5 माइक्रोमीटर, ठीक है। उसके बाद डायमीटर ऑफ कैपिलरी, कैपिलरी में इसका डायमीटर कितना होता है, eight, eight to ten micrometer, ठीक है। Most numerous of formed element female में कितना होता है, 4.3 to 5.2 million cell cubic per metre, cell per cubic millimetre, ठीक है। इरिथ्रोसाइट की वैल्यू कितनी होती है, वॉल्यूम कितना होता है, 4.3 to 5.3 million cell per cubic millimetre होता है फीमेल में, and 5.2 to 5.8 million cell per cubic millimetre जो होते हैं मेल्स में होते हैं। मेल्स में इसलिए ज़्यादा होते हैं क्योंकि इसमें, क्योंकि मेल्स में जो होती है ब्लड के वॉल्यूम भी ज़्यादा होता है, ठीक है। Made in in red bone marrow in the long bones, cranial bones, ribs, sternum and vertebrae, ठीक है। किस में बनता है आरबीसी जो होता है फॉर्म्ड कहाँ होता है, ठीक है। ये red bone, red bone marrow जो बनता है वो बनता है क्रेनियल बोन्स, जो बेसिकली हमारी लॉन्ग बोन होती हैं, जैसे cranial bone, ribs, sternum and vertebrae, ठीक है। एवरेज लाइफ स्पेन देखते हैं इसका, तो एवरेज जो लाइफ स्पेन है वो है hundred to one twenty days, ये एवरेज है फ्रेंड, ठीक है। नॉर्मली वैसे वन ट्वेंटी डेज माना जाता है।
Structure, RBC structure and function, have a have no organelles और न्यूक्ली, इसमें ऑर्गेनिल्स नहीं होता है और न्यूक्ली भी नहीं होता है। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन कैरिंग प्रोटीन, जो हीमोग्लोबिन होता है इसमें इसमें जो होते हैं ऑक्सीजन कैरिंग प्रोटीन, ठीक है। Each RBC has about 280 million haemoglobin molecules. Haemoglobin की मात्रा इसमें होती है, मैक्सिमम ही होती है 280 मिलियन हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स, ठीक है, ईच आरबीसी में, ठीक है। बाइकॉनकेव बाइकॉनकेव शेप होता है इसका, thirty percent more surface area, ठीक है। आप डायग्राम में देख सकते हैं। दूसरा कंपोनेंट देखते हैं इसका, ल्यूकोसाइट, ठीक है, white blood cells protect the body from infection micro organism, ठीक है। ल्यूकोसाइट का मेन वर्क जो होता है वो प्रोटेक्शन होता है बॉडी को इन्फेक्शन से बचाने के लिए, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से जो इन्फेक्शन होते हैं उनसे रोकने के लिए ये ल्यूकोसाइट का वर्क होता है इसका, ठीक है। Forty eight hundred to eleven thousand per cubic millimetre इसकी वॉल्यूम होता है। Function outside the blood system in the loose connecting tissue, ठीक है। Diapedesis, circulating leucocyte leave the capillaries, ठीक है। WBC have a nucleus and are larger than RBC, इसमें न्यूक्लियस होता है जो बड़ा होता है किससे, आरबीसी से, ठीक है। Most produce in the bone marrow, ये भी मोस्ट प्रोड्यूस होता है किसमें, बोन मेरो में। लाइफ स्पैन इसका बहुत कम होता है, जो होता है twelve hour to severe several year तक, ठीक है। और कुछ छोटी छोटी इंफॉर्मेशन इसमें, ये टू टू टाइप के होते हैं ल्यूकोसाइट, क्या, granulocyte and agranulocyte. Differential WBC देख लेते हैं, never let monkey eat and bananas. तो आप ये डायग्राम देख सकते हैं फ्रेंड, फॉर्म्ड एलिमेंट इसमें प्लेटलेट, ल्यूकोसाइट, इरिथ्रोसाइट, ठीक है। Differential WBC count all total forty eight hundred to eleven thousand per millimetre cubic होता है। और मैंने इसके जैसे टाइप्स बताए ग्रेन्युलोसाइट एंड एग्रेन्युलोसाइट, तो ग्रेन्युलोसाइट में क्या है, neutrophil seventy to sorry forty to seventy percent, eosinophil eosinophil होते हैं one to four percent, basophil zero to one percent, agranulocyte, agranulocyte में क्या होता है, lymphocyte, lymphocyte twenty to forty five percent, monocyte four to eight percent, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, ठीक है, इसमें चार्ट ऐड कर रखा है मैंने, तो ये देख सकते हैं type of white blood cells, ठीक है। <clears throat> वाइट ब्लड सेल्स के टाइप हैं। आ, इस इस चार्ट का आप देखें तो आप इस चार्ट को बना भी सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लें तो बहुत बढ़िया रहेगा, ठीक है। तो type of W B C neutrophil percent by volume of R W B C, ठीक है, सॉरी डब्ल्यू बी सी।
Neutrophil sixty seventy percent description में देखते हैं इसका nucleus has many interconnected low blue granules ठीक है फ़ंक्शन क्या होता है? Phagos phagocyi phagocytize and destroy bacteria destroyed bacteria most numerous WBC ठीक है मेन वर्क क्या होता है? डिस्ट्रॉय करने का होता है बैक्टीरिया जो होते हैं उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए होता है। इजनोफिल इजनोफिल जो होता है two point four two to four percent nucleus has bilobed nuclei red और yellow granules containing digestive enzyme इसमें जो होते हैं वो डाइजेस्टिव एंजाइम मेनली होते हैं, ठीक है। Play role in ending allergic reaction जो एलर्जी से रिएक्शन जो होते हैं उसमें ये इजनोफिल वर्क करता है, काम करता है, ठीक है। उसके बाद बेसोफिल लेस देन वन परसेंट होता है सबसे कम, ठीक है। इसका क्या है डिस्क्रिप्शन में क्या है? Bilobed nuclei sorry nuclei hidden by large purple granules full of chemical mediators of inflammation, ठीक है। Function in inflammation medication similar in the function of mast cell, जो मास्ट सेल का जो मेनली वर्क होता है उसके सिमिलर ये होता है, ठीक है। लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट दो टाइप के होते हैं, B lymphocyte and T lymphocyte. Total volume जो होता है वो होता है twenty to twenty five percent. Dense purple staining, round nuclei, little cytoplasm, ठीक है। पर्पल कलर का स्टेनिंग होता है, राउंड न्यूक्लियस होता है, कलर होता है, राउंड होता है, ठीक है। उसके बाद इसमें फंक्शन दे लेता most important cells the immune system. Immune system में लिम्फोसाइट भी जो लिम्फोसाइट होते हैं वो वर्क करता है। अगर आप इम्यून सिस्टम को अलग से पर्टिकुलरली इंडिविजुअली पढ़ते हैं तो आपको लिम्फोसाइट के बारे में जरूर पढ़ने के लिए मिलेगा, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं monocyte four to eight percent, largest leukocyte, kidney shaped nucleus, ठीक है। Transform into macrophage phagocytic cell, ठीक है। तो ये चार्ट था फ्रेंड, चार्ट की मदद से भी आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आएगा। आगे बढ़ते हैं।